कल साल का पहला सूरिग्रहण ग्रहण होने जा रहा है 54 साल बाद मूون सूरिग्रहण होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के जर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरिय चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पढ़ेगा सूरिय ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहा सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सोमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमोमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18